Namaskar dosto, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, कल का गुरुवार तुला राशि के लिए बना रहा है राजयोग। जी हाँ दोस्तों, आपको बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। भगवान गणेश जी जब से मनुष्य के जीवन में दुख तकलीफें और समस्याएं आती हैं या फिर सुख आता है या फिर धन लाभ होने वाला होता है, भगवान उन्हें सबसे पहले कुछ न कुछ संकेत जरूर देते हैं। उनकी कुंडली में राजयोग का निर्माण होता है अथवा ग्रह गोचर में परिवर्तन होते हैं। तो ऐसे में तुला राशि के जातकों के लिए कल का गुरुवार बना रहा है बड़ा राजयोग, जिनके कारण तुला राशि के जातकों के जीवन में दुख तकलीफों, समस्याओं, संकटों और सारी की सारी आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा प्राप्त होने वाला है और आपको अपार धन दौलत भी प्राप्त होने वाली है। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, तुला राशि के जातकों को बताना चाहेंगे कि कल यानी गुरुवार है और गुरुवार के दिन ही आपको भाग्य की लकीरों को आसमान छूने वाली हैं। आपके जीवन में आप काफ़ी खुशी महसूस करने वाले हैं क्योंकि आपके ग्रह गोचर की स्थितियां, आपका चंद्रमा जो है वह द्वितीय भाग से चतुर्थ भाग में प्रवेश कर रहा है। यानी आपको बताना चाहेंगे कि चंद्रमा का चतुर्थ भाग में संचार करना यानी कि आपके जीवन में दुख तकलीफों और समस्याओं से छुटकारा दिलाने वाला हो सकता है। आपके प्रेम जीवन में खुशियां भरे पल आएंगे। आपके आत्मविश्वास और पराक्रम में बढ़ोतरी होंगी। अविवाहित लोगों का विवाह का रिश्ता भी प्राप्त हो सकता है। पुराने रोगों से आपको मुक्ति भी मिल सकती है। घर परिवार के लिए आप अपनी कीमती और महंगी चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। मेहनत और सब्र का फल भी आपको पूरा पूरा प्राप्त होने वाला है। दोस्तों के साथ नई योजनाओं को बनाने के अवसर भी प्राप्त होंगे जो आगे चलकर आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होंगे। जमीन जायदाद खरीदने के लिए आपका समय काफ़ी अच्छा रहेगा। भाग्य भी आपका पूरा साथ देने वाला है। पैसों से संबंधित आपको कोई खास खबर भी मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए भी यह समय उत्तम रहने वाला है। कोई भी कार्य करने से पहले माता पिता की सलाह लेना आपके लिए उचित रहेगा। पैसों और आपके नया निवेश करने के लिए आपका समय भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। पदोन्नति और वेतन वृद्धि की भी संभावनाएं दिख रही हैं और आपको किसी सफ़र के दौरान प्रभावशाली लोगों की जान पहचान बढ़ सकती हैं। आपके सोचे हुए कार्य भी पूरे होंगे। रचनात्मक कार्यों में आपकी बढ़ोतरी हो सकती हैं। आप अपने जीवन में आने वाले समय का बेहतरीन परिणामों की प्राप्ति कर सकते हैं और नौकरी करने वालों के लिए समय शुभ रहने वाला है। नए कार्यों का आयोजन भी सफलतापूर्वक पूरा हो सकता है तथा आपके उत्तराधिकारी की कृपा दृष्टि भी आप लोगों पर होंगी। पदोन्नति भी आपको प्राप्त होंगी। आप किसी नए कार्य का प्रारंभ करने के लिए आपका अनुकूल समय रहेगा। आपके शरीर और आपके आलस्य में थोड़ी सी काफ़ी ज़्यादा देखा जा सकता है कि आप काफ़ी फुर्तीले स्वभाव के बने रह सकते हैं। व्यावसायिक मामलों में आपकी प्रगति होंगी। महत्वपूर्ण कार्यों में भी आपका मन लगने वाला है। दाम्पत्य जीवन को लेकर परिस्थितियां भी अनुकूल रहेंगी। जीवन साथी के साथ आपके संबंध भी बेहतर होंगे। पराक्रम में वृद्धि होंगी। व्यापार में आप उम्मीद से अधिक धन प्राप्त कर सकते हैं। रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा। आय के नए स्रोत भी बनेंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से आपका दिन काफी शुभ रहेगा। आपका साहस और प्रयास भी आगे बढ़ सकता है। यदि आप अपने अंचल संपत्ति प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप इसमें भी सफल हो सकते हैं। आपका प्रिय व्यक्ति भी आपसे महत्वपूर्ण वादा कर सकता है और किसी खास कामों में आपको किस्मत का पूरा सहयोग प्राप्त होने वाला है। मानसिक बेचैनी पर भी आप अंकुश लगा सकते हैं। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आपको अपनों को हर काम में सफलता अवश्य हासिल होंगी। अनावश्यक लड़ाई झगड़ों से दूर रहने की ज़रूरत रहेगी। प्रेम संबंधों में भी आपको पुरानी यादें ताज़ा करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपके जीवन में अचानक से सारे दुख तकलीफें दूर होंगी। आपकी किस्मत पलटने वाली हैं और आपको संचार साधनों से फायदा होगा। आपकी प्रगति भी संभव है। आप किसी खास कामों को करने के लिए यात्राओं पर जा सकते हैं। आपको कार्य क्षेत्र में आपके रुतबे को अधिक बढ़ाने के मौके भी आपको प्राप्त होंगे। अच्छे लोगों के साथ आप अच्छे समय व्यतीत कर सकते हैं। आपको सकारात्मक रूप से सभी कामों को आसानी से पूरा करने के मौके भी प्राप्त होंगे। परिवार की आपकी सारी की सारी समस्याएं दूर होंगी। आपको धन लाभ होने के योग दिख रहे हैं। अचानक से धन प्राप्ति के योग मिल रहा है। आपको साहित्य में सफलता हासिल होंगी। आप किसी व्यक्ति के साथ सहायता कर सकते हैं और अपने कामकाजों को पूरा कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपका रुका हुआ कार्य भी बहुत ही जल्द पूरे होंगे। जो लोग व्यापार से जुड़े हैं उनको भारी मुनाफे भी प्राप्त होंगे तथा आप लोगों को शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी सफलताएं मिल सकती हैं। विभिन्न क्षेत्रों में धन लाभ के अवसर भी प्राप्त होंगे। हर क्षेत्र में आपसी कारोबार से फायदा होगा। जीवन साथी का सहयोग आपको मिल सकता है और घर परिवार में खुशी का सहयोग मिल सकता है। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान बढ़ेंगे। आपको तरक्की के या मार्ग में रचनात्मक कार्य में आ रही बाधाएं दूर होंगी। जीवन के हर कार्य में आपको बहुत ही सफलता हासिल होंगी। आप कार्य क्षेत्र को अपने अनुरूप बनाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आज से आपके नीच बृहस्पति होने वाले हैं और आपके जीवन में आपको सफलता हासिल होने वाली है। बृहस्पति एक ऐसा ग्रह है जो आपकी शिक्षा, शादी, ज्ञान, बोलचाल, शरीर के विभिन्न अंगों के सहित आपके घर परिवार के सदस्यों को भी प्रभावित कर सकता है। ऐसे में आप लोगों के जीवन में सफलता हासिल होंगी। आप लोगों को मिले जुले परिणामों की प्राप्ति होंगी। ससुराल पक्ष से आ रही परेशानियां दूर हो सकती हैं और गुरु के परिवर्तन से आपको बहुत ही अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। कई तरह से धन प्राप्त हो सकता है। आपकी आमदनी बढ़ेंगी, वाणी अच्छी होंगी, भाई बहनों के साथ आपके संबंध अच्छे होंगे। आत्मविश्वास और पराक्रम में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही हैं। कार्य क्षेत्र में आपको विदेश जाने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। इस दौरान आपके ज्ञान में वृद्धि होंगी। आपको अपने सिद्धांतों के चलने की जरूरत रहेंगी। आर्थिक रूप से आपको लाभ अवश्य हो सकता है और कहीं पैसा अटका हुआ पैसा भी आपको वापस हो सकता है। आर्थिक रूप से सोचकर समझने का प्रयास आपको जरूर करने चाहिए। आपके सोचने, समझने और अपने इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी करने के मौके भी आपको प्राप्त होंगे। गुरु का गोचर आपके लिए आशीर्वाद की तरह होंगे। आपको शिक्षा और राजनीतिक क्षेत्रों में सफलता अवश्य हासिल होंगी। पैसे खूब कमा सकोगे। सोने पर सुनहरा रहने वाला है। घर में तरक्की से आपका मन काफी प्रसन्न रहेगा और प्रमोशन के योग भी, प्रमोशन के संकेत भी आपको प्राप्त होने वाला है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपको किस्मत का पूरा साथ अवश्य प्राप्त होंगे। आय के नए स्रोत भी सामने आ सकते हैं तथा ऑफिस का कामकाज रोज की तुलना में आपका बेहतरीन तरीके से होंगे तथा आप अपने जीवन साथी के साथ बेहतरीन संबंधों को स्थापित कर सकते हैं। आप अपने मन की बातों को अपने जीवन साथी के साथ शेयर कर सकते हैं। सारी के सारी दुख तकलीफें और आपकी समस्याओं का समाधान होने वाला है। ग्यारहवें भाव में आपका गोचर करना विशेष रूप से लाभ करवा सकता है और कुंडली में आपका बन रहा राजयोग के कारण धन लाभ हो सकता है। आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होंगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में Jay Mata Di अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। Namaskar dosto.